प्रश्टी के साथ नेक्स्ट पॉलर से बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत है आपका हालो हालो जी नाम बताईए अब नाम है नौनिद में गुजराथ से बात करता हूं शुरत के हैं वह मुझे स्वास्ति तकलीब है हकीम का पोग्राम देखा है बत्चून का सबस्टीर का लिखता है तो विजराथ में का मिलेगा यह अब को ब्लट प्रेशर वगएरा की तकलीब है सांस की तकलीब है और पेट की तकलीब है काम हर डे लेना पड़ता है अच्छा अच्छा देखिए एक तो यह ऐसी कोई चीज ना खाएं जो पेट को एकदम साफ कर दे आपके पैट के सिस्टम को जो चीज साफ ठीक करें, वो चीज लेनी चाहिए, लोग हड़े खा लेते हैं, छोटी हड़ खा लेते हैं, कोई कुछ खा लेता है, कोई त्रिफला काता है, यह सब चीजे नुकसान देती है, इनको पहले शुट करना होता है, और इनको शुट करने के नहीं तो पेट का रोगी बना देती है जैतून का सिरका पता नहीं गुजरात में मिलेगा नहीं मिलेगा आपको मुश्किल आ है तो हमारे हाँ भी फोन करके ओडर लिखवा सकते हैं तो देर लगेगा लेकिर असली सिरका मिलने की आप उमीद रख सकते हैं नेक्स्ट कॉलर है राम पाल मुजफर पूर से हमारे साथ स्वागत है आपका हां जी वह आपको सुन रहे हैं जी जी फर्माईए अच्छा हूँ ऐसा था है है हकेम जी मैंने आपकी दवाई तो ले रखें कैसु ले रहा हैं अच्छा आपके वह समंग वाईत है मुझे परोड़ा था अच्छा कुछ फाइदा हुआ है आपको दवा लेने पर ने कुछ फरक्षा तो लग रहा है मतबले कितने दिन से दवा ले रहे हैं अच्छा तारिक्षा ले रहा है अरे अभी तो आपर शुरू किया फाइदा शुरू हो गया तो बस समझ लीजे आप ठीक ह होने वाले तो फिकर मत करिए यह युनानी आयर्वेडिक दवालों के लिए है सबर वालों के लिए है एक महीना लीजे एक महीन में बहुत ज्यादा फाइदा नजर áता और पिर अगर जैसे 35% फाइदा हुआ तो तो पाईदा हुआता है तो दो महीने लेंगे फिकर मत जोती चंडीगर से हमारे साथ वागत है जोती आपका जी नमस्तार जी मैं जोती चर्वा बोल रही हूँ सर मैंनम सर से पहले तो नमस्तार मैं करूं जी सर ऐसा है कि मेरा यहां पे मुझे न मेरे पेट में बहुत प्रावल्ब्लम रहती है कुछ भी डैजेस्ट नहीं होता खाना और मैं बहुत परिशान रहती हूँ मैंने सभी दवाईयां खाके भी देख लिया पर मुझे कोई अराम नहीं आ रहा बिटा जाच कराई है आपने और एज भी बताई है आपने हां जी हां जी कराई है मैंने मेरे को तरफ गैस की ब्राग्लम बताई है बता है अजिरह मेरी है फूर्टी के गरीब है बताई है नहीं आपको एक नस्हां बताएट ूड़ा आज आप खुद बनायें लेकिन आप से मेरी एक शर्त है कि कोई भी चीज पिसी पिसाई ने लाना, आजकर महिलाएं क्या कर रहे हैं, सारी चीज़ें पिसी पिसाई लाती है, और उसी से खाना बनाती है, और पता नहीं जो पिसे पिसाई चीज़ों में वो बात है के नहीं है, तो जो भी चीज़ बता ना लें पिसा पिसा है नहीं धनिया सो गिराम सौफ सो गिराम सौट सो गिराम और जीरा सो गिराम और कलोंजी का नमक आता है यह सो गिराम एस्टेक होता है कलोंजी का एस्टेक यह सब चीज़े सो गिराम लेके घर में शर्तिये घर में पाउडर बनाएं और आप इसको एक च चाहिए और यह मेटेरियल जो मैंने 500-600 ग्राम बताया है यह खत्व होने से पहले आपका ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है अनिल हिमाचल से हमारे साथ स्वागत है अनिल आपका मेरे को जो स्वेट इत होता है उसकी मेरे को तकलीफ है और बीपी की थोड़ी प्रावलम है मेरे को पुझली बहुत होती है अनि अचाहि बताई पहले क्या कहा आपने अचाहि ठीक है वह मेरे को बहुत हो रहता है तो चार वाइं जी नाराम रहता है फिर उसके बाद मेरे को फिर वह धंपर पढ़ने शुरू हो जाते हैं बोड़ी पे ना चीक ठीक है बहुत आसान मैं आपको एक इलाज बता जेता हूँ देखिए एक सिर्का आता है जैतून का सिर्का जैतून ऑलिव को कहते है ऑलिव ओयल आता है ऐसी उसका सिर्का भी आता है जैतून का सिर्का ले वेनेगर जिसे कहते है जैतून का सिर्का और रात के समय तीन चमच छोटे चाय के चमच एक गिलास पानी में डाले और एक चुटकी ये खानेवाला सोडा तीन चमब जैतुन का चिरका डालेगे तो ऊसमें इस से याग से उफने लएंगे तो भी मिलाकर पूरा गिलाज भरगे रात को पी लिए करिए अगर आप एक महिने लगातार पीते हैं तो आप की ये δोनों तीनों परिशानिया ठीक होना मुंचिन है नेक्स्ट कॉलर है महेंद्र कोटा से हमारे साथ स्वागत है आपका अलो अलो जी सवाल कीजी अपना एड़ी में जरद रहता है को एड़ो में जरद रहता है महेंद्र कुमारी महेंद्र कुमारी कितनी एज है आपकी और कप से तकलीफ है तरहे से साल की हमरे हैं तरहे से साल की हमरे और मेने दोरी एड़र में चलिए फिर भी आपने जल्दी फोन कर लिया और देखिए आप महनती लग रही है बहुत थोड़ी मेहनत कम करना पहुचा हो चा बिलकुल मत लगाना कपड़े जमीन में बैठके नहीं दोना किजन में सकती है अच्छी उमर है और ये मैं आपको एक बता रहा हूँ दवा वो एक रौ मैटेरियल है उसको मगा लीजे 100-200 गिराम खरीद लीजे उसका नाम है गौन सिया यानि काला गौन इसे कहते हैं ये जायके में बड़ा कड़वा और देखने में ऐसा होता है ब्राउन कलर का ये 100-200 गिराम खरीद लीजे और इसको पौडर बना लीजे दो चुटकी खाने के बाद खाईए ये चुटकी इसे कहते हैं हम तो दो चुटकी खाने के बाद सुबह नाश्टे के बाद खाईए और दो चुटकी रात को ये 100-200 गिराम गौन खतम होते होते आपकी तबियत होना मुम्किन है तो चलिए महेंद्र कुमारी जी आपकी तबियत बिलकुल ठीक हो जाएगी सब कुछ मुम्किन जरूर हो जाएगा लेकिन जो अभी आपको घरेलून उसके यहां पर हकीम सहाब आप ने बताए हैं वो आपको वैसे ही पॉलो करने हैं जैसे अभी आपको यहां पर बताए गए हैं दर्श को जब आप लोग काल कारक्रम में लग जाती है टीवी का वॉल्यूम कम कीजिए कॉपी पैनल लेके बैठी क्योंकि एक एक नुसका आप लोग नोट डाउन कर हैं लेकिन थोड़ा सा इंतजार आपको करना होगा क्योंकि आपको यहां से असली मिलता है दर्श को हर चीज एक दम असली होती है प्योर होती है लेकिन एक एक बात का आपको ध्यान रखना है तब ही आपको लाप मिलेगा कि किस तरीके से आपको पीसना है कितने ग्राम चाहते हैं तो आप हमारे अनुभवी डॉक्टर से संपर्थ साथ सकते हैं डेसी नुस्किय जानना चाहते हैं एक सरल एक बहतर इलाज अगर आप जानना चाहते हैं पोन उठाना है नमबर्स पर कॉल करना है जो आप लोगों के सामने आपकी टीवी स्कृइन पर लगातार दि ठीक है मतलब उरीड़ और चठिस गड़ की बाउडर पर है सवाल कीजी अपना जी मैं हकिम साहब से बात करना चाहती हूं जी आदा बताएए क्या सवाल है आपका क्या से वा दिए हकीम साहब पुछ बहुत बड़ी समस्या है हकिम साहब मेरे घर में परशान हो गए है तो आप घरे लू नुकसें भी बताइए प्रीज. बताइए बताइए क्या समस्या है? समस्या बताइए? जी मैं पहले पाच, छो, खे माहना, छे या साथ माहना से हो गया है. मतलब मैं ड़क्तर के पास गई थी ब्लीडिंग हो रहा था बहुत ज़र से. बहुत बड़ा बड़ा मैं क्या थाड़ा गया है मैं समझ गया है उसके बाद सेर ड़क्टर के पास गई तो इलाज भी करवाई फिर उसके बाद ड़क्टर बोले नहीं आपको कुछ प्रोब्लम नहीं है सब श्रीप आपके जो ये में पेट के अंदर अभी कुछ समस्या है अभी कुछ अवाज मिल पारी आपको हमारी आ रहा है जी अभी कोई परिशानी है आपको जी हाँ ब्लेडिंग बं मतलब थोड़ा थोड़ा कम कम है अभी ब्लेडिंग मतलब जाता है बंद नहीं हो रहा है इसमें परिशान हो गया है परिशानी लग रहे हैं ठीक है अपने डॉक्टर से भी आप इलाज लेते रहिए लेडि डॉक्टर से संपार कर सकते हैं और अगर इस से ज़्याद़ तफसील से खुले में बात करनी है तो हमारे इसी नंबर से आपको फोन आएगा लेडि डॉक्टर का वो आप से सारी अंदुरूनी बाते करेंगे और जो रिपोर्ट डॉक्टर ने दी हो वो भी आप उन्हें वाट्साप के हम इसके आपके लिए कोई ना कोई मदद जरूर करेंगे जी नेक्स्ट कॉलर है मीरा पंजाब से हमारे साथ स्वागत है मीरा आपका हाँ जी बताईए मेरा मेरी मम्मी को ना जी बहुत ज्यादा पेट में जलन से गैस बनती है जी ठीक है ते जो भी खते वी उसको खते जल प्यादा हो जाती है ते लेटरिंग वाली था ते बाथरों वाली जर्णा ते बहुत जरन रहती है ममी की उमर पैसट सालेट चीके ठीके एक ममी के लिए आप एक नस्खा बना दीजे आप लिक लीजे मैं बताता हूं यह काफी काम्याब नस्खा माना गया है और देखिए धनिया सब साबुत लेना रो मैटिरिल लेना सब चीज़े और घर में पीछना है ममी के लिए इतना तो आप करी सकती है कि घर में इनको पाअदर बना लेजेगे धनिया सौफ mechan जीरा जीरा। अजवाइन, धनिया, सौ आव, सौट, जीरा और अजवाइन, 100, 100 गराम लिजए और 100 गराम आपको लेना है, कलौन जी का एस्टेक आता है कलौन जी का नमा किसको कहते हैं आसान जबान मैं कलौन जी का एस्टेक 100 गराम उसमें मिलाए ये और पॉडर बनाके 3-4 गिराम सुबा 3-4 गिराम शाम को पानी के साथ मम्मी को देना शुरू करें और जिस दिन से उसी दिन से उनको रहत होने लएगी आसानी होने लएगी और ये सब मैटेरियल जोरो मैटेरियल बताया है इस खतम होते होते आपकी मम्मी का ठीक होना मुम्किन है अगली कॉलर है प्रेयम मुंबई से हमारे साथ स्वागत है प्रेयम आपका मेरी एज है 69 ठीक है मेरे को एक तो काप्स की प्राबलम है पाइल जैं और दूसरा यूरें जो एक कंट्रोल में हो रहा और इतना ज्यादा हो रहा है कि बीपी और नार्मल है वो उसके दवाई में खा रहे हो ठीक बीपी की दवाई आप लेती रहें और इंफेक्शन होते हैं महिलाओं को इंफेक्शन होते हैं जिनकी वज़े से काफी यह आता है पिशाब आता है अकसर रहते हैं उनके लिए तो रखिए अगर कोई ऐसी दवाई खा रहे हैं आप और बीपी की दवाई भी आप खाते हैं वो खाते रहे हैं एक दवा मैं बताता हूँ और वो लीजे आप गौन सिया गौन सिया आपको लेना है 100-200 ग्राम काला गौन इसे कहते हैं बड़ी मुश्किल से मिलता है लेकिन मिल जाता है कोई परिशानी हो तो फिर आप हमें फोन करना और इसका पॉडर बना के दो चुटकी सुबाद दो चुटकी शाम खाईए तो इससे आपका पेशाब भी कंट्रोल होगा और आपके दर्द भी ठीक होना मुमकिन है चलिए आपका दर्द भी ठीक जरूर हो जाएगा क्योंकि मुमकिन सब कुछ है देशी नुसके जान सकते हैं युनानी पद्दिती से आप लोग जुड़ सकते हैं